अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज मैं इंशाल्लाह आपको एक किलो चिकन से perfect restaurant style butter chicken बनाने का तरीक़ा बता रही हूँ। ये इतना ज़्यादा टेस्टी है कि आप इसे एक बार घर पर बनाएंगे तो रेस्टोरेंट का टेस्ट भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पर हमने एक किलो Boneless Chicken लिया है। इसे आप साफ़ अच्छी तरह से धो लीजिए और धोने के बाद हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो उसके लिए हमें डालना है एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टेबलस्पून नमक डालिए, या फिर आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और three fourth tablespoon means पौन टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर डालिए और एक टेबलस्पून हम धनिया पाउडर डालेंगे। ये प्लेन वाला धनिया पाउडर है, भुना हुआ नहीं है। और एक टेबलस्पून हम इसमें Tandoori Chicken Masala ऐड करेंगे और दो टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कीजिए। सारी चीज़ों को चिकन पर अच्छी तरह से मल लीजिए। देखिए हमारा जो मिठाई सीरीज़ है, हलवाई सीरीज़ है, वो अभी चालू है। मैं नेक्स्ट रेसिपी वही डालूँगी, आप टेंशन न लें, हलवाई सीरीज़ कंटिन्यू है। तो हमने इसे मिक्स कर लिया। फिर उसके बाद आप इसमें दो टेबलस्पून दही डाल दीजिए और थोड़ा सा रेड बुश कलर डाल दीजिए। रेड बुश कलर हमने डालना है। अगर नहीं डालना चाहते हैं कलर तो आप स्किप भी कर सकते हैं कलर। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और अब हम इसे दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि मसाले अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब हो जाएं। देखिए यहाँ पर चौदह हमने टमाटर लिए। ये थोड़े से छोटे साइज़ के टमाटर हैं, आप बड़े लेंगे तो दस भी काफ़ी रहेंगे। इसे आप उबाल लीजिए। टमाटर को अच्छी तरह से उबालिए जब तक कि इस तरह से छिलका ना निकले। फिर आप इसे ठंडे पानी में डालकर इसका छिलका उतार लीजिए। देखिए यहाँ पर हम हाई फ्लेम पर प्याज को भून लेंगे। ये तीन प्याज हैं, हम इसे हाई फ्लेम पर भून रहे हैं। बिना तेल डाले के नॉन स्टिक पैन में इसे आप भून लीजिए, बस इस तरह का कलर चाहिए। देखिए मैंने टमाटर का छिलका उतार कर रख लिया है और इसका सामने का हिस्सा भी कट किया है। और एक कप काजू है, ये भीगे हुए एक कप काजू है और साथ ही ये भुनी हुई प्याज है। हम इन सभी को पीस लेंगे, ठीक है। काजू का भी पेस्ट बना लेंगे और ये प्याज और टमाटर का पेस्ट हम एक साथ बना लेंगे। इन दोनों को हम एक साथ पीस लेंगे बिल्कुल बारीक। अब एक पैन में हम पाव कप तेल गरम करेंगे और तीन से चार टेबलस्पून मक्खन या बटर गरम करेंगे और उसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, ठीक है। अदरक लहसुन पेस्ट को आप बटर और तेल में अच्छी तरह से फ्राई कीजिए। फिर उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा प्याज और टमाटर का पेस्ट डालिए। फिर उसके बाद आप इसमें एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डालिए। इस तरह से पहले थोड़ा सा पेस्ट डालने की वजह से मिर्च जलेगी नहीं, ठीक है।
अब इसे अच्छी तरह से पकने दीजिए। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और फिर हाँ थ्री फोर टेबल स्पून हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके पका लेंगे। और बाकी का जो मखनी पेस्ट है, यानी प्याज और टमाटर का पेस्ट है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसे पका लेंगे, भून लेंगे हम। देखिए, ये मसाला और टमाटर अच्छी तरह से पक रहे हैं। देखिए, यहाँ मैं पाव टी स्पून हरी इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा रेड बुश कलर मैंने डाला। ये कलर आप स्किप कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, डालें या स्किप कर दें। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पका लीजिए। अब हम इसमें काजू का पेस्ट डाल देंगे। जो पिसे हुए काजू थे वो हमने इसमें ऐड कर दिए, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। सारी चीज़ों को आप अच्छी तरह से पका लीजिए। और अब देखिए, यहाँ पर दो टेबल स्पून कसूरी मेथी है, इसे मैं भून रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से क्रश हो जाए। मीडियम फ्लेम पर इसे भून कर निकाल लीजिए और अपने हाथों से क्रश करके इस ग्रेवी में इसे ऐड कर दीजिए। इस तरह से ग्रेवी का टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। फिर एक कप मिल्क क्रीम मैं डाल रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। दूध की मलाई मैंने एक कप डाल दी, आप फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। देखिए, मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ और साथ ही मैं डालूँगी इसमें Tandoori Chicken Masala थोड़ा सा, यानी एक टीस्पून जितना Tandoori Chicken Masala और हाफ़ टी स्पून से कम गरम मसाला मैंने इसमें ऐड किया। और नमक आप टेस्ट के हिसाब से डाल दें। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दें और अच्छी तरह से पका लेंगे। जब तक ग्रेवी पकती है तब हम क्या करेंगे, ये चिकन को रोस्ट करेंगे। चिकन रोस्ट करने के लिए देखिए मैंने एक तवा रखा, उस पर मैंने थोड़ा सा तेल डाला। हाई फ्लेम पर हमने इसे किया रखा है। अब उसके बाद इस पर चिकन डालिए और हाई फ्लेम पर दोनों साइड से इसे फ्राई कर लीजिए। देखिए चिकन सॉफ्ट होना चाहिए, चिकन को एकदम हार्ड या फिर रबर लाइक नहीं होना चाहिए। बस हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे और दोनों साइड से चिकन जूसी भी रहेगा और सॉफ्ट भी रहेगा। ठीक है, इस तरह से दोनों साइड से तल कर सारा चिकन हमने निकाल लेना है। तेल कम होना चाहिए, तेल ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये फ्राई किया हुआ चिकन एक बोल में रखेंगे और बीच में जलता हुआ कोयला रखेंगे और इस पर हम थोड़ा सा घी या तेल डालेंगे और जैसे ही धुआं निकलने लगेगा तब हम इसे ढांक देंगे और इस तरह से हम चिकन को स्मोक कर लेंगे। इस तरह से इसमें ये तंदूरी फ्लेवर आ जाएगा। ठीक है, अब हम इस चिकन को ग्रेवी में डाल देंगे। और हाँ, जो बचा हुआ मैरिनेट था, आप उस मैरिनेट को भी थोड़ा सा पानी डालकर इस ग्रेवी में डाल सकते हैं। ठीक है, इस चिकन का जो बचा हुआ मैरिनेट था वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। मसाला पकने के बाद आपने चिकन डाल दिया, फिर थोड़ा सा बटर डाल दीजिए। दो से तीन टेबल स्पून आप इसमें बटर डालिए, क्योंकि ये BUTTER CHICKEN है। बटर रहेगा तो ही इसमें बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा। अब दो हरी मिर्चों को मैंने बारीक कट किया और फिर मैंने इसमें डाल दिया। और फिर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए। और अब गार्निश करने के लिए हमने इस पर थोड़ा सा और बटर डालना है जब हम सर्व करेंगे। तो देखिए कितना गर्मा गर्म और बहुत ही ज़बरदस्त सा ये BUTTER CHICKEN हमारे पास तैयार है। सर्व करते वक्त आप इस पर डालें थोड़ी सी फ्रेश क्रीम ऊपर से, या फिर घर की मलाई को थोड़ा सा फेंट कर आप इस पर इस तरह डाल दें। तो देखिए ये हमारा बहुत ही बेहतरीन BUTTER CHICKEN तैयार है। ऊपर फिर से मैंने थोड़ा सा बटर डाला, सर्व डिश में निकाल कर हरा धनिया डाल दिया। एक बहुत ही लाजवाब रेसिपी है ये BUTTER CHICKEN की, आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। मैंने इसे ज़ीरा राइस के साथ सर्व किया है, आप चाहें तो इसे ज़ीरा राइस के साथ सर्व करें, तंदूरी रोटी, नान या फिर आप शीरमाल रोटी, पराठा, किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही शानदार लगता है। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करना। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thanks for watching Saba's best classes.